हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। यहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। बैंक nifty के एनालिसिस की वीडियो आपको प्रोवाइड की जा चुकी है, जो कि आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम डिस्कशन करेंगे nifty 50 के बारे में। यहाँ पे आप देखेंगे आज के दिन जहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है, ये ट्वेंटी फर्स्ट के डे लो पे जो जोन बन रहा था, इसी जोन पे मार्केट ने आपको सपोर्ट लिया है। और यहाँ के बाद मार्केट ने जो एक मोमेंटम दिखाया, उसके बाद मार्केट एक साइडवेज जोन में चला गया। अपने आखिर टाइम में मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे हमारा एक पैटर्न फॉर्म किया था मार्केट ने, लेकिन ब्रेकआउट देके मार्केट जो गया है, ये फिर से मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन पे ही गया है। तो यहाँ पे किस तरीके से हमारी स्ट्रेटेजी रहेगी उसका डिस्कशन करेंगे, साथ ही साथ चीजों को समझने की भी कोशिश करना। यहाँ पे अब एक एक पॉइंट को समझते हैं। जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है, मैं आपको हर वीडियो में कह रहा हूं, एक रहेगा 18,200, एक रहेगा 18,400, एक रहेगा 18,600। ये तीनों वे लेवल है जो मार्केट को बदलने की हिम्मत रखते हैं। यानी कि अगर गिरावट में है तो बाउंस करने की हिम्मत रखते हैं, या फिर पॉजिटिव है तो गिराने की हिम्मत रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप यहां पे देखेंगे 18,200 जो हमारा था, ये पहले एक रेजिस्टेंस बना रहा, ब्रेकआउट मिलने के बाद इसी पे ही आप देखेंगे मार्केट ने क्या बेहतरीन सपोर्ट दिया है और इसी में ही आपको एक साइडवेज जोन देखने को मिला। मैंने आपको एक बात बहुत बात बहुत बार समझाई हुई है, जब भी किसी इंपॉर्टेंट लेवल के नजदीक मार्केट जाएगा, बायर्स चाहेंगे कि ऊपर जाए, सेलर्स चाहेंगे कि गिर जाए, और उस वजह से उसी जोन में मार्केट साइडवेज हो जाएगा। यही सिचुएशन आप आज देख सकते हैं। 18,200 कितना इंपॉर्टेंट लेवल है ये आपके समझ में आ गया होगा। लेकिन अब इसका मिल चुका है हमें ब्रेकआउट, तो हमारे लिए कि क्या एक्ट करेगा, एज ए सपोर्ट एक्ट करेगा। तो अगला रेजिस्टेंस कौन सा बन जाएगा, 18,400, ये हमारे लिए अगला रेजिस्टेंस बन जाएगा। लेकिन उससे पहले भी कुछ रेजिस्टेंस है, जब हम प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस का डिस्कशन करेंगे वहां पे हम इन चीजों को समझेंगे। लेकिन अब यहां पे सवाल ये उठता है कि अगर इसमें गिरावट आई तो एक लेवल का तो हमें पता चल गया कि 18,200 जहां पे सपोर्ट लेवल है, अगर इसका ब्रेकडाउन आ गया तो आपके लिए यहां पे एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी बन जाएगी और मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा जो ट्वेंटी फर्स्ट का डे लो है और साथ ही साथ आज का जो डे लो है, दोनों एक ही जोन में है, मार्केट इन्हें अप्रोच करने की कोशिश करेगा। या फिर सीधे शब्दों में कहे तो 18,150 वाला जो जोन होगा इसमें आपको सतर्क हो जाना है, या तो अपना प्रॉफिट बुक कर लो, समझदारी तो इसी में ही है कि अपना प्रॉफिट बुक कर लो, क्योंकि अगर मार्केट यहां पे बाउंस लेता है तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट ही बुक करने में फायदा है। अगर ब्रेकडाउन दे दिया या तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करके आगे बढ़ते रहना, या दोबारा से आपके लिए एक एंट्री भी क्रिएट हो सकती है अगर अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ इसका ब्रेकडाउन मिला 18,150। लेकिन उससे पहले कौन सा लेवल है जी सपोर्ट 18,200। ये चीजें समझ में आ गई। देखो ये चीजें हम आगे भी डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे ये चीजें समझानी सबसे ज्यादा जरूरी थी, इसलिए मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस कर दी। अब बात करते हैं अगर पॉजिटिव मोमेंटम आ गया तो जो हमारे लिए एक रेजिस्टेंस बनेगा 18,300 पे बनेगा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट पहले एक बेहतरीन सपोर्ट भी ले चुका है और रेजिस्टेंस की तरह भी यहाँ पे एक्ट किया है। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया तो 18,350 हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। यहाँ तक चीजें क्लियर। देखो इससे आगे काफी रेजिस्टेंस है, एक 18,400 पे है, फिर 18,450 पे बन रहा है। अब ये यहाँ पे प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग बना रहे हैं हम, क्या, क्योंकि इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि हम बस हम 50-50 पॉइंट करके ऊपर जा रहे हैं या नीचे जा रहे हैं। यहाँ पे आपको एक एक लेवल के पीछे का लॉजिक भी एक्सप्लेन किया जाता है, डे लो डे हाई भी बताए जाते हैं कि वहां पे मार्केट क्यों रुक सकता है, वे रीजन भी आपको एक्सप्लेन किए जाते हैं। लेकिन उससे भी पहले मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे बता देता हूं। अगर आज के दिन आप देखोगे वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आप जाएंगे, आपको यहाँ पे इनसाइड कैंडल फिर से दिखाई दे रही है। तो इनसाइड कैंडल वाली स्ट्रेटजी अगर आपने नहीं देखी है, वो वाली वीडियो नहीं देखी है, तो चैनल पे जाइए उसे देखिए, वो आपकी ट्रेड लेने में काफी मदद करेगी। फिलहाल मैं आपके लेके चलता हूं प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,300 पे हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो 18,350 पे आपको अगला रेजिस्टेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं पे बात करें अगर आपको मिलती है गैप डाउन ओपनिंग या फिर फ्लैट ओपन होकर मार्केट आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये 18,200 पे नजर आ रहा है। ये लेवल मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका क्योंकि आज के दिन भी हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिला था और उससे पहले रेजिस्टेंस देखने को मिला था। हालांकि 18 को भी हमें इसी जोन के आसपास सपोर्ट देखने को मिला था। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, अगला सपोर्ट हमें 18,150 पे नजर आ रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे आज के दिन भी आपको यहाँ पे सपोर्ट दिखाई दिया और ट्वेंटी फर्स्ट को भी आपको यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिला था। यहाँ तक चीजें क्लियर है। अब यहाँ पे और भी चीजों पे हम नजर डालते हैं। अगर आप आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं नो ट्रेडिंग जोन के बारे में।
यहाँ पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर वाला लाइन की बात करेंगे 18,257 की है, जो कि आप देखेंगे आज का डे हाई है। नीचे वाला लाइन की बात करेंगे 18,200 है। ये मैंने उस इंपॉर्टेंट लेवल को मार्क करके रखा हुआ है, क्योंकि जब तक आपको इसका ब्रेकडाउन नहीं मिलता तब तक आपको सेलिंग के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हो सकता है जो मार्केट को या तो रोक के रख लेगा, जैसे आज रोक के रखा था, या फिर बाउंस कर देगा। क्लियर है? जब तक मार्केट इस जोन में दिखाई देता है आपको मार्केट में कोई भी पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको मार्केट को जस्ट ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर मिलता है आपको इसका ब्रेकआउट प्राइस ऊपर सस्टेन करता है तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। यहाँ पे ध्यान आप ये रखेंगे 22 के डे हाई का भी आपको ब्रेकआउट मिल जाएगा, तो आपके लिए यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी काम करेगी। वहीं पे अगर मिल गया आपको इसका ब्रेकडाउन प्राइस नीचे सस्टेन कर गया तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। यहाँ पे आपको इन चीजों का भी ध्यान रखते हुए चलना है। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे डिस्कशन करते हैं हम पिवट पॉइंट का। अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,280 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 18,314 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो आपको तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये 18,374 पे आपको दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें nifty 50 में अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, ऐसी स्थिति में जो पहला सपोर्ट नजर आ रहा है ये 18,185 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड सपोर्ट नजर आ रहा है 18,135 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो आपको तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 18,105 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। अब एक नजर हम डालते हैं ऑप्शन चेन पे। यहाँ पे आप देखेंगे 24 नवंबर की हमने एक्सपायरी सिलेक्ट कर रखी है। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो 18,400 पे आपको एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, जहां पे आप देखेंगे 100.1 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है उसके बाद 18,500 पे एक रेजिस्टेंस नजर आया, जहां पे आप देखेंगे 97.6 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें सपोर्ट की तो 18,200 पे एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे 93 लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है 18,100, जहां पे आपको 54.9 लाख का यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.